नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। इस सेशन में अपने 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन India GK के देखेंगे। ये सभी क्वेश्चन हैं जो उन सभी प्रतियोगिता परीक्षा में उपयोगी रहेंगे जिनमें India GK पूछा जाता है। तो साथियों, ये सेशन आपको पसंद आए तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा। शुरुआत करेंगे साथियों, पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, बेतवा नदी है जो मिलती है, तो आंसर होगा यमुना से। आपसे पूछा गया है बेतवा नदी है वो मिलती है, तो आंसर होगा यमुना से। आंसर क्या रहेगा आपका? यमुना नदी से मिलती है। कौन है? बेतवा नदी। आगे है भारत का सबसे दक्षिण बंदरगाह कौन सा है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। भारत का सबसे दक्षिण बंदरगाह कौन सा है? तो आंसर होगा थुथुकुडी। थुथुकुडी है जो भारत का सबसे दक्षिणी बंदरगाह रहेगा। आगे है आपसे पूछा है मोरीबंद डेल्टा किस डेल्टा का एक उपविभाग है? आपसे पूछा गया है मोरीबंद जो डेल्टा है वो किस डेल्टा का एक उपविभाग है? तो आंसर होगा बंगाल डेल्टा का उपविभाग है। इंपॉर्टेंट रहेगा, पूछा जा सकता है। आगे है अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे, भारत में यरलुंग जंगबो नदी को किस नाम से जाना जाता है? आंसर होगा ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जाना जाता है। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। भारत में यरलुंग जंगबो नदी को किस नाम से जाना जाता है? आंसर होगा ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है? सांगपो। सांगपो के नाम से है जो साथियों जाना जाता है ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है ब्रह्मपुत्र नदी का बहु क्षेत्र कहां पर है? तो आंसर रहेगा तिब्बत, बांग्लादेश और भारत में। ये क्वेश्चन साथियों शायद एक बार बीपीएससी का एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था। ब्रह्मपुत्र नदी का बहु क्षेत्र रहेगा तिब्बत, बांग्लादेश और भारत। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपसे। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है नर्मदा घाटी किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच स्थित है? तो आंसर होगा सतपुड़ा और विंध्याचल। नर्मदा घाटी किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच में स्थित है? तो आपका आंसर होगा सतपुड़ा और विंध्याचल। आगे बढ़ेंगे, कौन सी नदी रिफ्ट घाटी या भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है? तो आंसर रहेगा नर्मदा। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहेगा, कौन सी नदी रिफ्ट घाटी या भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है? आंसर रहेगा नर्मदा।
आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है साथियों, नर्मदा घाटी उदाहरण है। नर्मदा घाटी उदाहरण किसका है? आंसर होगा ब्रस घाटी का उदाहरण है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है रहेगा। नर्मदा घाटी उदाहरण है, ब्रस घाटी का उदाहरण रहेगा। आगे है अमरकंटक से कौन सी नदी का उद्गम होता है? आंसर होगा नर्मदा। इंपॉर्टेंट लगा लेना साथियों। आपसे पूछा है अमरकंटक से कौन सी नदी का उद्गम होता है? आंसर होगा नर्मदा का। आगे है कावेरी नदी का उद्गम है ब्रह्म ब्रह्मागिरी पहाड़ियों से। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहेगा, पूछा जा सकता है। ये क्वेश्चन है जो अमरकंटक से कौन सी नदी का उद्गम होता है? नर्मदा का। ये साथियों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कई प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा जा चुका है। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है दक्षिणी भारत का प्रवेश द्वार किस राज्य को कहा जाता है? तो आंसर होगा तमिलनाडु को। आपसे पूछा है दक्षिणी भारत का प्रवेश द्वार है जो किस राज्य को कहा जाता है? आंसर रहेगा तमिलनाडु को है जो कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रहेगा। आगे है प्रायद्वीप भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? गोदावरी। क्या आंसर रहेगा? गोदावरी है जो सबसे लंबी नदी है। किसकी? प्रायद्वीपीय भारत में सबसे लंबी नदी है गोदावरी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, पूछा जा सकता है आपसे। आगे है हंगरी सहायक नदी है तुंगभद्रा की। ये क्वेश्चन भी कई प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा जा चुका है। हंगरी सहायक नदी है, आंसर होगा तुंगभद्रा की। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रहेगा साथियों। आगे है दामोदर जिसकी सहायक नदी है वह है हुगली। दामोदर जिसकी सहायक नदी है वह है, तो आपका आंसर होगा हुगली। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो कोसी नदी को है जो बिहार का शोक कहा जाता है। किसको? कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है खारी नदी जिस अपवाह तंत्र का अंग है वह है, तो आंसर होगा बंगाल की खाड़ी का। आपसे पूछा है खारी नदी जिस अपवाह तंत्र का अंग है वह है, तो आपका आंसर होगा बंगाल की खाड़ी। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है संकोश नदी किसकी सीमा बनाती है? संकोश नदी है जो किसकी सीमा बनाती है? असम व पश्चिम बंगाल के बीच। आंसर रहेगा असम व पश्चिम बंगाल के बीच। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे, कौन सी नदी है जो मध्य प्रदेश से निकलती है और खंबात की खाड़ी में गिरती है? तो आंसर होगा माही नदी। कौन सी नदी मध्य प्रदेश से निकलती है और खंबात की खाड़ी में गिरती है? तो इसका साथियों आंसर रहेगा माही नदी। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है दक्षिणी भारत का अन्न भंडार किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है साथियों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन है, कई प्रतियोगिता परीक्षा में पूछा जा चुका है। दक्षिणी भारत का अन्न भंडार तंजावुर को कहा जाता है। दक्षिणी भारत का अन्न अन्न भंडार किसे कहा जाता है? आंसर होगा तंजावुर को, तंजावुर को कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, दक्षिणी भारत की गंडीकोटा घाटी नदियों में से किसके नदियां किससे निर्मित हुई है? तो पेनगरा, पेनगरा इसका आंसर रहेगा। दक्षिणी भारत की गंडीकोटा घाटी केन्या किन नदियों से निर्मित हुई है? तो आंसर होगा पेनगरा। एक जो नदी है उसका नाम है आपसे पूछा गया है पेनगरा होगा। गंगा नदी के किनारे सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो कानपुर रहेगा साथियों। गंगा नदी के किनारे सबसे बड़ा शहर कौन सा होगा? कानपुर रहेगा। आगे है लेह अवस्थित है, आंसर होगा सिंधु नदी के दाएं तट पर। आपसे पूछा है लेह कहाँ अवस्थित है? सिंधु नदी के दाएं तट पर। आगे है उज्जैन स्थित है शिप्रा नदी के तट पर। उज्जैन कहां पर है? शिप्रा नदी के तट पर है। आगे है भारत के किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात के तौर पर भी जाना जाता है? तो चित्रकूट प्रपात है जो इसका आंसर रहेगा, इसे नियाग्रा जलप्रपात के रूप में जाना जाता है। तो साथियों 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे वो मैंने आपके साथ शेयर किए। आपके 25 क्वेश्चन है जो उन सभी प्रतियोगिता परीक्षा में उपयोगी रहेंगे साथियों जिनमें India GK पूछा जाता है। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा दिया जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Infusion Notes के टेलीग्राम पर भी जुड़िए, वहां पर आपको मंथली करंट अफेयर व डेली करंट अफेयर्स की पीडीएफ मिलेगी। साथ ही जो करंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण मुद्दे होते हैं उनकी भी पीडीएफ आपको मिलेगी। मेरे द्वारा किया जा रहा यह प्रयास आपको पसंद आ रहा है साथियों तो इस सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।